आपके पास भी अगर IRCTC का आईडी है और आप भी IRCTC आईडी से आप अगर टिकट बुकिंग करते हो तो देख सकते हो, ऐसे IRCTC आईडी में आओगे तो आप उस टिकट को अगर बन गया है आपका टिकट तो उस टिकट को कैसे कैंसिल कर सकते हो, या आपका जो टिकट का कैंसिल refund का अमाउंट है उसे कैसे ले सकते हो। और बिल्कुल जी दोस्तों, आप लोगों के लिए ये वीडियो में पूरा A to Z बताऊंगा मैं। और इस वीडियो के थ्रू आप भी अगर आपका टिकट कैंसिल करना चाहते हो तो ऐसे ही टिप्स से आप अपना जो है टिकट कैंसिल कर सकते हो। और refund का आप टेंशन मत लीजिए, रिफंडिंग हिस्टोरी जो होता है आपका देख सकते हो यहाँ से। और refund का टाइम जो रहता है थ्री टू फोर डेज़। आपका IRCTC के थ्रू जो बुकिंग किया गया है टिकट, उस टिकट को आप तीन से चार दिन के अंदर आपका refund कर दिया जाता है अमाउंट, अगर आप IRCTC आईडी से किया टिकट को कैंसिल करते हो तो। दोस्तों आप इसमें लॉगिन कर, कर लीजिए अपने आईडी का। तो आप अपने आईडी को लॉगिन करने के लिए आपके पास जो पासवर्ड और आईडी आपका रहता है उसके थ्रू आपको लॉगिन करना है। और लॉगिन करने के बाद जब भी आप लॉगिन करोगे तो आपको ये कैप्चा जो है, ये कैप्चा आपको डालना ज़रूरी होता है। और इस कैप्चे को आप एकदम एक्यूरेट ही डालोगे। एक्यूरेट डालने के बाद ही आपका जो है IRCTC आईडी वो खुलेगा। और IRCTC आईडी खोलने के बाद आप उस टिकट को कैसे कैंसिल कर सकते हो, कहाँ से कैंसिल कर सकते हो, मैं इस वीडियो में A to Z बताऊंगा। इस वीडियो को पूरा देखना दोस्तों। और दोस्तों जब वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना चैनल को, और सब्सक्राइब करना ना भूले। चैनल में नए नए वीडियो आते रहेंगे। आपको देख सकते हो चार ऑप्शन दिया गया है, प्लान माई जर्नी और my booking, PNR inquiry and refund study. तो आप इन सबसे आप अपने हिसाब से जो भी इंफॉर्मेशन लेना चाहते हो, जो भी करना चाहते हो तो कर सकते हो। पीएनआर से आपका ट्रेन देख सकते हो, कौन सा बुकिंग कैसा है, और refund हिस्टोरी से आपका रिफंडिंग अमाउंट कितना का refund आया है, कितना कौन सा टिकट का refund आया है उसको चेक कर सकते हो। और बुकिंग बुकिंग से आप अपना बुकिंग देख सकते हो, कौन सा आपका जर्नी अपकमिंग में है और कौन सा कंप्लीट में है। तो उस बुकिंग के लिए और ये जर्नी जो आपका टिकट रहता है उस टिकट को आप कहाँ से कहाँ तक बनाना चाहते हो, कौन सी डेट में बनाना चाहते हो, तो उसको देख सकते हो। और मैं जो बताने जा रहा हूँ, जो refund हिस्टोरी होता है, वो refund हिस्टोरी में आपको मिल जाएगा जो आपने टिकट कैंसिल किया है उस कैंसिल टिकट का कितना अमाउंट आपके जो वॉलेट में आया है या आपके खाते में जहाँ से आपने पेमेंट किया था वो उस खाते में कितना अमाउंट आया है उसको आप यहाँ से देख सकते हो।
जी दोस्तों, मेरा नेट थोड़ा स्लो है, इसके लिए थोड़ा टाइम लग रहा है। दोस्तों देख सकते हो ये मैंने पंद्रह दिसंबर का जो बुकिंग किया था, मैंने एक ticket Mangla Mangla Lakshadweep special train में, इस ट्रेन का जो मैं टिकट कैंसिल किया है, मेरा 633 का टिकट था और वो टिकट कैंसिल करने के बाद मेरे रिफंडेड अमाउंट जो होता है वो नाइन फोर नाइन्टी फाइव यानी चार सौ पंचानवे का मेरा refund हो चुका है। और इसका प्रूफ मेरे जो मैंने वॉलेट से पेमेंट किया था उस वॉलेट में मेरे देख सकते हो, जो फ़ोनपे वॉलेट से किया था, IRCTC refund from PhonePe wallet देख सकते हो। और ये फ़ोनपे वॉलेट में मेरा चार सौ पंचानवे का जो है refund हो चुका है। कितना टाइम लगा है और मेरा कितना चार दिन पहले का जो मैंने बुकिंग किया था उस अमाउंट का मुझे चार दिन बाद जाके मेरा refund मिला है। और इस टिकट को कैसे चेक कर सकते हो उसका मैंने बता दिया है, जो refund स्टोरी है यहाँ से चेक कर सकते हो। और जो नीचे चार ऑप्शन दिया गया है my account, इसमें आपका प्रोफाइल रहता है, उसके हिसाब से आप चेक कर सकते हो। माई ट्रांजैक्शन, मोर, मोर में आपका सभी जो है सेटिंग वगैरह जो भी रहता है, आपका आईडी, गैलरी, रेटस, यूज़र गाइड कैसे भी आप यूज़ कर सकते हो उसका इंफॉर्मेशन। और plus my transaction, my transaction में जाके आप देख सकते हो जो आपका बुकिंग है और लास्ट ट्रांजैक्शन है, फेल ट्रांजैक्शन है, कैंसल टिकट है और टी टी डी आर हिस्टोरी है, टिकट रिफंडिंग हिस्टोरी है। यहाँ से भी आप टिकट रिफंडिंग हिस्टोरी को चेक कर सकते हो। और लास्ट ट्रांजैक्शन मेरा कितने का रहा है वो चेक करने के लिए मैं लास्ट ट्रांजैक्शन पे क्लिक करूँगा। और उसके अलावा देख सकते हो मेरा जो लास्ट ट्रांजैक्शन है वो चेन्नई से घोड़ाडोंगरी तक था चार तारीख का, और उस टिकट को मैं देख सकता हूँ, ऐसे देख सकता हूँ मेरा जो टिकट था पी एन आर नंबर इसके ऊपर दिया गया है। और इसके अलावा अगर आपका बुकिंग है कोई भी टिकट, दोस्तों आपको मैं A to Z बताने जा रहा हूँ और इस ट्रिक्स को देख सकते हो। मैं ये I R C T C I D खोलने के बाद सबसे पहले आपके सामने ये पेज ओपन होगा और इसमें आपको माई ट्रांजैक्शन में जाना है और माई ट्रांजैक्शन में जाने के बाद जो है माई बुकिंग का ऑप्शन रहता है, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है माई बुकिंग में। और आपका जो अपकमिंग जर्नी है, जिस टिकट को आपको कैंसिल करना है आगे का, आप जो आगे का बुक कर चुके हो उस टिकट को अगर कैंसिल करना है कुछ दिन आगे पहले का या आगे का, उस टिकट को कैसे कर सकते हो देख सकते हो। मेरा ये सी बी ई जो है एक जबलपुर फेस्टिवल का फेस्टिवल स्पेशल का जो है ये एक ट्रेन है और इस ट्रेन को मैं क्या मैंने किया था बुकिंग। मेरा इस ट्रेन में मेरा सीट बुक हो चुका था। I R C T C I D के थ्रू ही टिकट बुकिंग किया था मैंने और इस टिकट को मैं अभी करना चाहता हूँ कैंसिल। तो मेरा टोटल फेयर का अमाउंट जो है आठ सौ तीन रुपये और इस टोटल अमाउंट में से मुझे रिफंडिंग अमाउंट कितने का मिलेगा देख सकते हो। मेरा टिकट जो है ये सामने रहा और इस टिकट का जो एस टेन में जाकर दस नंबर पे मिडिल बर्थ मेरा जो टिकट बना था, इस टिकट को कैंसिल करने के लिए आपको यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो। ये जो डाउनलोड का सिंबल दिया है ऊपर, और शेयर करने के लिए आपको ये साइड में शेयर का सिंबल दिया गया है। और उसके अलावा आपका जो टिकट कैंसिल का ये थ्री डॉट दिया गया है राइ, राइट साइड में एकदम ऊपर में देख सकते हो, थ्री डॉट पे क्लिक करना है और इसमें आपको कई ऑप्शन मिल जाएंगे। देख सकते हो current status, cancel ticket, change booking, boarding point, opt विकल्प। इसके आपको क्या करना है, आपके टिकट को कैंसिल करना है तो आप इस थ्री डॉट पे क्लिक कीजिए और कैंसिल टिकट पे क्लिक कीजिए। और कैंसिल टिकट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा जिसमें आपको सिलेक्ट करना है कौन से टिकट, एक जो एक पीएनआर नंबर होता है उसमें आप चार से छः टिकट बना सकते हो। छः टिकट, छः जने का जो टिकट बनता है उसमें आप उस ए, ए वन बाई वन करके सिलेक्ट करके भी कैंसिल कर सकते हो। तो इस टिकट में मेरा एक ही कस्टमर का बना है जो टिकट, और इस टिकट को मैं कैंसिल करना चाहता हूं तो मैं सिलेक्ट पर क्लिक कर लूँगा। सिलेक्ट पे क्लिक करने के बाद आपका ये टिकट को मैं कैंसिल कर दूंगा। तो ये कैंसिल पे नीचे जो कैंसिल का ऑप्शन रहेगा उस पर क्लिक कीजिए और उस IRCTC से कंफर्मेशन मांगा जा रहा है कि आप कैंसिल करना चाहते हो तो आप बिल्कुल कंफर्म पे क्लिक कर दीजिए। और कंफर्म पे क्लिक करते ही आपका जो टिकट है वो कैंसिल हो चुका है। और देख सकते हो जो मेरा refund अमाउंट है वो सिक्स सिक्सटी फाइव जो छः सौ पैंसठ का रिफंडिंग अमाउंट है वो वापस मेरे अकाउंट में या मैंने जहाँ से मैंने, मैंने जहाँ से डेबिट किया था उस वॉलेट में वापस हो जाएगा। और उसमें टाइम कितना लगेगा, तीन से चार दिन। बिल्कुल दोस्तों आप टेंशन मत लीजिए, कुछ नहीं होता है, लेकिन IRCTC से तीन से चार दिन में आपका टिकट का refund अमाउंट एकदम आपके वॉलेट में पहुंच ही जाता है।
इतना भरोसेमंद है ऐप्स इसका जो आप इस पे भरोसा कर सकते हो। refund अमाउंट जो है छः सौ पैंसठ आपके खा, खाते में आ जाएँगे, लेकिन अभी नहीं आया है। ये जो प्रोसेस में है और उसके बाद सिर्फ आप देख सकते हो आपका जो कैंसिल टिकट टिकट का जो बुकिंग स्टेटस था वो कैंसिल हो चुका है। ओके दोस्तों, और जो आपका जर्नी जितना भी कंप्लीट हो चुका है उसको कंप्लीट हिस्टोरी आपका देखना है, आपको कंप्लीट टिकट देखना है तो यहाँ से देख सकते हो। बिल्कुल दोस्तों, और ऐसे ऐसे ही अगर आपको टिकट कैंसिल करना है कभी भी होम पे दबा दीजिए, आप सामने आ जाएँगे। नेक्स्ट जर्नी जर्नी आपको कहाँ से कहाँ तक करना है वो आपको यहाँ से क्लिक करके आपको सर्च करना है और यहाँ से जहाँ तक आपको जाना है वहाँ तक सर्च करना है और डेट आप यहाँ से चेंज कर सकते हो और जो कोटा रहता है वो यहाँ पे यहाँ से कर सकते हो। लेडीज़ के लिए लेडीज़, तत्काल और लोअर सीनियर सिटीजन और जो दिव्यांग रहता है उनके लिए अलग रहता है, जनरल का रहता है, सब आप कर सकते हो। और क्लास का रहता है जो आप एसी स्लीपर या जो जनरल एसी रहता है, जनरल टिकट या sleeper first class second sitting, सब ऑप्शन यहाँ से आप क्लिक कर सकते हो। और दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप ज़रूर लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे चैनल में ऐसे वीडियो न्यू न्यू आते रहेंगे। आप इस चैनल को बेल आइकन को ऑन कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो आने पे सबसे पहले आपके, आपको बेल आइकन का घंटी मिल जाए और आप उस नोटिफिकेशन के थ्रू आप वीडियो को देख सकते हो। आपको टिकट कैंसिल करना है, टिकट बनाना है, सबका ऑनलाइन ट्रिक्स, ऑनलाइन जितना भी वीडियो मिलेगा मैं बनाता रहूँगा और आपको बताता रहूँगा कि कैसे क्या करना है। ओके दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर। और आपका टिकट कैंसिल का जो प्रोसेस मैंने बताया A To Z, वैसे ही माई ट्रांजैक्शन, माई booking, ticket के ऊपर क्लिक करना है। आपका करंट स्टेटस जो भी रहेगा उसको राइट साइड में थ्री डॉट पे क्लिक करना है, कैंसिल टिकट पे क्लिक करना है, ऑटोमेटिक आपका कैंसिल हो जाएगा आपका टिकट। ओके दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।